बीस में जो है Instagram से प्यार हो गया था और 2023 में क्या स्थिति हो गई है?
हाँ। कहीं के नहीं रहे हैं, अभी मंदिर में शादी भी कर चुका है।
इनके पिता मानसिक रूप से बीमार हैं, माता इनकी अपनी है नहीं, सौतेली माँ है। अब ये ऐसे जो लड़के होते हैं वो ढूंढते हैं कि जिसका फैमिली से अटैचमेंट कम।
छपरा इनका घर है, गोरखपुर में आई हैं, बाबा का बुलडोजर वाला प्रदेश है।
नहीं, फिजिकल रिलेशनशिप में था, था फिजिकल रिलेशनशिप में।
ये मुझे नहीं पता था भैया, ये मुझे नहीं, ये मुझे नहीं पता
बारात जा रहा था और उस समय शादी रुकवा दिया गया। जरा सोचिए, अब दो परिवार की कहानी नहीं हो गई, ये तीन परिवार के इज्जत का कहानी।
कि ठीक है, मैं मान रही हूँ इन्होंने गलती की, मैं मान रही हूँ ये गलत।
मानती है ना कि इन्होंने गलती किया?
भैया मेरी बात तो सुनिए, लेकिन ये भी तो, ये भी तो सोचिए कि अब इसका एंड ऑफ रिजल्ट क्या निकलता है। लड़का भी तो गलती किया।
साठ हजार रुपया दिए थे उसको, अपने बैंक अकाउंट से ही उसके अकाउंट में ट्रांसफर किए।
आधा केस तो सिर्फ और सिर्फ Instagram का प्यार वाला थाने में आ रहा है। पुलिस वाले अलग परेशान है कि अपराधी को पकड़े कि लवर को पकड़े।
रील उल नहीं बनाते हैं, रील नहीं बनाए थे, बस ऐसी ऐसी
तो इतना संस्कारी थी तो Instagram पे प्यार काहे कर ली पुलिस न एक्ट।
इस मामले में पुलिस बहुत एक्टिव थी। ये छः बजे आई और शादी सात साढ़े सात बजे तक बारात एकदम कैंसिल हो गई, लड़का थाने के अंदर डेढ़ घंटे के अंदर पुलिस का।
हाँ,
इज्जत लिया ना अपने परिवार को।
और आपने क्या किया है?
अगर पहले पहले बता देता तो
आपने क्या किया है? आपने क्या किया है? आपने क्या किया है?
बोला था कि हम क्रिप्टो करेंसी चलाते हैं, उसमें डबल होता है पैसा, बिटकॉइन वगैरह कुछ है, तो शेयर मार्केट भी है।
इनके गलती से ज्यादा बड़ा अपराध जो है उस लड़के ने किया। उस लड़के को भी इस प्रकार का करतूत तो नहीं करना चाहिए। गोरखपुर के चिलवा ताल थाना के पास अभी मैं हूं और एक लड़की है जिनको ट्रेन में एक लड़का से प्यार हो जाता है। बाद में Instagram पे प्यार की कहानी आगे बढ़ती है, बनारस के एक मंदिर में शादी हो जाता है और अभी जो है लड़की का ज़िंदगी जो है लड़का नरक बना दिया है, क्योंकि लड़की को एक्सेप्ट करने के लिए तैयार नहीं है। लड़का जो है लड़की से बोला था कि मैं मैकेनिकल इंजीनियर हूँ, माँ बाप को बता दिया हूँ, उसके बावजूद जो है लड़का ने रीति रिवाज से शादी नहीं किया, लड़की ने मंदिर में जाके शादी किया। वो सारी कहानी जो है पल्लवी राय दीदी हैं ये, इन्होंने अपने चैनल पे चलाया था और अभी ये लड़की हमारे साथ है। छपरा इनका घर है, गोरखपुर में आई हैं, बाबा का बुलडोजर वाला प्रदेश है। आ, क्या नाम हुआ आपका?
मेरा नाम प्रतिभा चौरसिया हुआ।
अच्छा, आपको लड़के से प्यार कैसे हो गया था?
Instagram से बात होता था और चैटिंग वगैरह भी होता था, तभी बात आगे बढ़ी थी।
Instagram पे कैसे संपर्क हुआ? चैटिंग से संपर्क कैसे हुआ?
हाँ, तो Instagram से ही संपर्क हुआ था, वो फॉलो किया था, कुछ मैसेज वगैरह उसी ने पहले भेजा था, तो हाय हेलो करते उठते नंबर मांगा तो हमने नंबर दिया। उसके बाद कॉल वॉल करते बात उत हुआ हम लोग का, करीबन दो हज़ार बीस में ही हुआ था, तीन साल।
दो हज़ार बीस में जो है Instagram से प्यार हो गया था और 2023 में क्या स्थिति हो गई है?
हाँ, कहीं के नहीं रहे हैं, अभी मंदिर में शादी भी कर चुका है, सब कुछ फोटो वगैरह भी।
मंदिर में शादी आपने क्यों किया? आप तो खुद अपराधी हैं। आपको जो है उस लड़के पे दबाव डालना चाहिए था और बोलना चाहिए था कि आ, पूरा रीति रिवाज से शादी करो मेरे साथ।
हम बोले उसको, हम बोले कि का
तो वो जब तैयार नहीं हुआ तो आप जो है उसके परिवार वाले का, अपने परिवार वाले का इज्जत जो है उछाल के मंदिर में शादी करने के लिए तैयार हो गई। जरा सोचिए। और हाँ, एक और चीज़ मैं बार बार कहता हूँ कि इस प्रकार की लड़कियों को जो है हमेशा गलत लड़के क्यों मिल जाते हैं हमेशा?
क्यों क्यों इन लोगों को को दर दर की ठोकरें खानी पड़ती हैं?
भैया आप समझ नहीं रहे हैं, जैसे इनकी कहानी आप अभी आधा सुने, इनके पिता मानसिक रूप से बीमार हैं, माता इनकी अपनी है नहीं, सौतेली माँ है। अब ये ऐसे जो लड़के होते हैं वो ढूंढते हैं कि जिसका फैमिली से अटैचमेंट कम हो। जैसे मुझे अगर किसी से मोहब्बत होगी, मुझे अगर किसी को अपना जीवन साथी चुनना होगा, तो क्योंकि मेरे मम्मी पापा से मेरी बॉन्डिंग अच्छी है तो मैं उनको बताऊंगी कि मुझे ये लड़का पसंद है, मम्मी प्लीज़ शादी कर दीजिए, उनको मनाने की कोशिश करूँगी। ये लड़के ऐसे लड़कियों को ढूंढते हैं जिनसे परिवार का बॉन्डिंग कम हो, रिलेशन कम हो, जो अपने परिवार से घुले में।
कैसे पता चल जाएगा कि इनका परिवार से बॉन्डिंग?
अरे तीन साल से बात कर रहे हैं, कुछ पता ही नहीं चलेगा क्या।
अच्छा, तीन साल से क्यों Instagram पे बात करना, क्यों मोबाइल पे बात करना, क्यों अपनी ज़िंदगी बर्बाद करना? जितना देर इन्होंने तीन साल प्यार पे खर्च किया उतना देर अपनी सफलता पे खर्च कर की होती, पढ़ाई पे खर्च की होती तो I S I P S बनती, बड़ा अधिकारी बनती, बड़े कंपनी में नौकरी करती या सरकारी जॉब ले लेती। जितना इन्होंने शिद्दत से एक लड़के को चाहा उतना शिद्दत से अपनी सफलता के लिए प्रयास की होती तो अपने आप सफल हो गई होती है।
तो ये किस्मत फूटी हुई थी, अब क्या कर सकते हैं, किस्मत फूटी
अभी गोरखपुर में कहाँ से आई हैं आप?
गोरखपुर में अभी झुंगिया बाजार लड़की का घर पड़ता है, वहाँ पे मैं थी, वहाँ पे सर
हाँ, उस लड़के का शादी कितने दिन पहले होने वाला था?
अभी बाईस तारीख को ही होने वाला था।
आज तेईस तारीख है ना, तो बाईस तारीख, आज चौबीस तारीख है, तो आपने जो है बाईस तारीख को उस लड़के का शादी होने वाला था, तो शादी रुकवाया कि नहीं रुकवाया?
हाँ, नहीं चौबीस तारीख। शादी हम उसी उसी पता चला एक दिन पहले, हम तो दौड़े दौड़े आए हम छपरा से, तो फिर शादी वही गाड़िए से आए हैं, सुने हैं तो समझ लीजिए वैसे जैसे तैसे आ गए।
छपरा से दौड़ के आई या गाड़ी से आई?
उसके बाद हम घर पे भी कुछ नहीं बताए, ना रिश्तेदारों में बताए। उसके बाद हम आ गए तो लड़का बारात लेके जा रहा था, तो हमने वहाँ गुलहरिया थाना है, वहाँ पे हमने मैम को कॉल किया, बोला मैम ऐसे ऐसे बात है, प्लीज़ हेल्प कीजिए। तो मैम भी आ, हाँ शादी रुकवाया गया, खजनी में बारात जा रही थी।
शादी रुकवाया गया कि नहीं रुकवाया? उस लड़के का शादी हो रहा था और बारात जा रहा था और उस समय शादी रुकवा दिया गया। जरा सोचिए, अब दो परिवार की कहानी नहीं हो गई, ये तीन परिवार के इज्जत का कहानी हो गया। एक इनके परिवार का, एक लड़के का परिवार का, और एक लड़के का जिस लड़की से शादी हो रहा था उसके परिवार का।
लेकिन वो लेकिन उस लड़की का भी तो ज़िंदगी बर्बाद कर रहा था ना वो लड़का। अगर हम टाइम पे नहीं आते तो उसकी लड़की का भी ज़िंदगी बर्बाद हो रहा था।
तो जो लड़का लड़कियों का जिंदगी बर्बाद करता है उसी लड़के से लड़कियां क्यों पट जाती हैं?
अब अब क्या बताएं, तीन साल से जानते थे, हमको नहीं पता था कि वो ऐसे करेगा मेरे साथ।
तीन साल में आप लड़के को नहीं जान पाई?
हुई कि ठीक है, मैं मान रही हूँ इन्होंने गलती की, मैं मान रही हूँ ये गलत, हाँ भैया मेरी बात तो सुनिए, लेकिन ये भी तो ये भी तो सोचिए कि अब इसका एंड ऑफ रिजल्ट क्या निकलता है।
मानती है ना कि इन्होंने गलती किया,
लड़का भी तो गलती किया ना, लड़की तो ठीक है गलती की।
आप जैसे अभी अभी आप जैसे बोल रहे हैं कि लड़का सुसाइड कर लेगा, अगर बोलिए मेरे घर वाले नहीं रखेंगे हम ही सुसाइड कर लेंगे तो कौन इसका रिस्क लेगा?
तो इसका रिस्क दो, इसका दोषी मीडिया वाला तो नहीं होगा ना?
मीडिया वाला नहीं होगा, कानून तो होगा ना, लड़के वाले तो
भैया
मतलब कि ये ये सीधे धमकी है हम लोगों को।
होंगे ना।
हम लोग करें तो करें क्या करें?
भैया पर्सनल मत लीजिए, वो ये कह रही है कि जैसे आप बता रहे हैं कि दबाव बन रहा, दबाव बन, दबाव बने, मैं इनके साइड से नहीं हूँ, बस क्योंकि एक लड़की है और अकेले आई हुई है तो मुझे इस बात की चिंता है।
मैं अभी थाने में कुछ पुलिस वाले से मैं बात कर रहा था, उन उन लोगों ने बोला कि क्या करें, हर दिन थाने में जो है इस प्रकार का दस केस आ रहा है।
दिल्ली वाला केस वही, वो लोग तो
आधा केस तो सिर्फ और सिर्फ Instagram का प्यार वाला थाने में आ रहा है। पुलिस वाले अलग परेशान है कि अपराधी को पकड़े कि लवर को पकड़े।
सुनिए, तीन साल से रिलेशनशिप था हम लोग का, रिश्ते मतलब था, लेकिन हम बोले तुम शादी करो, शादी करो।
लड़का दिल्ली रहता था, लड़की बिहार रहती।
लड़क हम बिहार रहते थे, वो दिल्ली में रहता था। शादी करो हमसे, जब बात करते हो, हमसे प्यार करते हो। तब हम बनारस, उसने टिकट खूब खुद बुक करवाया था, हम बनारस गए थे। हम लोग ने, हम बोले कोर्ट में करो, तो बोला कि बाद में करेंगे, अभी ऐसे ही मंदिर में शादी कर ले रहे हैं, उसके बाद बाद में बताएंगे घर वालों को और कोर्ट में करेंगे। ऐसा कह के हमको घर भेज दिया उसने, घर भेज दिया।
बनारस मंदिर में शादी करके घर भेज दिया।
हाँ, घर हम पहुंचा के आया, हमको बाहर गेट तक छोड़कर आया, हम घर चले गए। उसके बाद उसने क्या किया, उस, उसके फैमिली वाले क्या किए, ये मुझे खबर तक नहीं है। हमको इक्कीस तारीख को रात में पता चला कि उसका ये, कार्ड आया था दोस्त।
अच्छा, वो आपके साथ कभी फिजिकल रिलेशनशिप में नहीं गया?
नहीं, फिजिकल रिलेशनशिप में था, था फिजिकल रिलेशनशिप में,
ये मुझे नहीं पता था भैया, ये मुझे नहीं, ये मुझे नहीं पता था,
हाँ बोलिए।
फिजिकल रिलेशनशिप
कोर्ट कोर्ट मैरिज करने से पहले या एविडेंस वाला मैरिज करने से पहले जो है फिजिकल रिलेशनशिप में आप लोग क्यों जा रही हैं?
ये ये मुझे नहीं पता, ये मुझे इन्होंने ये मुझे नहीं बताया। देखिए
आप लोगों से मैं विनती करना चाहता हूं, अगर आप लोग चाहती हैं कि ज़िंदगी जो है नर्क ना बने, फ्रिज में कभी जाने का नौबत ना आए, कभी श्रद्धा जैसी हालत ना हो, कभी टुकड़े टुकड़े करके जो है सड़कों पर ना फेंकी जाए, तो उसके लिए अगर आप लोग रिलेशनशिप में जा रही हैं तो उसके पहले जो है आप लोग या तो कोर्ट मैरिज कीजिए या तो पूरे सोसाइटी के समाज के सामने जो है जो मैरिज होता है वो मैरिज कीजिए। सही है कि नहीं है?
सही बात है,
इन्होंने गलती किया है कि नहीं? लेकिन इनके गलती से ज़्यादा बड़ा अपराध जो है उस लड़के ने किया। उस लड़के को भी इस प्रकार का करतूत तो नहीं करना चाहिए।
इस मामले में पुलिस बहुत एक्टिव थी।
पुलिस न एक्ट, हाँ,
ये छः बजे आई और शादी सात साढ़े सात बजे तक बारात एकदम कैंसिल हो गई, लड़का थाने के अंदर डेढ़ घंटे के अंदर पुलिस काम किए।
अब जरा सोचिए, जिस लड़के से ये प्यार करती हैं, जिस लड़के के साथ ये फिजिकल रिलेशनशिप में थी, वो लड़का जो है दूसरा शादी कर रहा था और उसका शादी पुलिस वाले ने रुकवा दिया, तो उस लड़के के छोटे भाई के साथ वो तीसरी लड़की का शादी हो गया। जरा सोचिए कितना मतलब कि सारे परिवार का इज्जत तो गया, सत्यानाश हुआ। कार्ड पे जो है किसी और का।
उसने ही इज्जत लिया ना अपने परिवार को।
और आपने क्या किया है?
अगर पहले पहले बता देता तो।
आपने क्या किया है? आपने क्या किया है? आपने क्या किया है? आज आप अकेली हैं, ये सुनसान रास्ते पे अकेली खड़ी हैं, आपने क्या किया है जरा सोचिए ना।
हमने भी गलती किया है, ऐसा नहीं कि हम गलती नहीं किया, हम मानते हैं अपनी गलती को कि हम गलती किए हैं, लेकिन सबसे बड़ा तो
अच्छा, जो लड़का आपको रखने का रखने के लिए तैयार नहीं है, उस लड़का के साथ आप क्यों जाने के लिए तैयार हैं? कल अगर आपके साथ कुछ गलत करेगा तब क्या होगा बताइए? जितना शिद्दत के साथ आप दिन और रात एक करके उसका शादी तोड़वाई, जितना शिद्दत के साथ जो है आप थाना और उसका घर, थाना उसका घर कर रही हैं, उतना शिद्दत के साथ पढ़ाई कीजिए और पढ़ाई करके जो है बड़ा अधिकारी बन के उसको दंडित कीजिए।
ऐसा होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए?
एकदम होना चाहिए।
और
देखिए मैं ये एक बात साफ कर रही हूँ, जैसे जब जब से पढ़ाई लड़कियों को, मतलब लड़कियाँ एजुकेटेड होने लगी, थोड़ा ज़्यादा पढ़ लिख ली, तो उन्हें ये लगता था कि संविधान में हमें अधिकार मिला है, हम अपनी स्वेच्छा से अपना अपना जीवन साथी चुन सकते हैं। इस बात की मैं पक्षधर हूँ, बहुत लड़ती हूँ इस बात के लिए कि हमें छूट मिलनी चाहिए। लेकिन एक बात मेरे को कहना है कि आप अपने गार्जियन को सपोर्ट में लेकर ही अपना डिसीजन आगे बढ़ाइए।
लेकिन इसमें संविधान की भी गलती नहीं है, सिस्टम की भी गलती नहीं है, पुलिस वाले की भी गलती नहीं है।
नहीं, मैं ये मैं ये कह रही हूँ कि परिवार बस, हाँ
इन्होंने प्यार किया, लड़का इनको धोखा दिया। अच्छा, लड़का क्या करता है?
लड़का हमसे बोला कि हम मैकेनिकल इंजीनियर तमिलनाडु से अन्ना यूनिवर्सिटी से किए हुए हैं और अभी ग्रेटर
हाँ। लड़का की कंपनी में कभी आप गई थी?
कंपनी में मैं क्यों जाऊंगी, ग्रेटर नोएडा में जॉब करता था, कंपनी में मैं नहीं गया है।
देखिए आप ना बोलती हैं, आप मान गई ना ये बात?
भैया प्यार अंधा होता है, क्या करें।
प्यार अंधा होता है।
नहीं, लेकिन हम गए थे, दिल्ली गए थे, दिल्ली गए थे हम, दिल्ली गए थे, फोटो भी है मेरे मोबाइल में।
अरे यार, भगवान ने दो आंख दिया है आपको।
दिल्ली गए थे, उसके साथ रहे भी थे। वो बोला था हम, हम साथ में लेके गया था, लेकिन हम कंपनी नहीं गए थे। वो जहाँ रहता था रूम पे, वहाँ हम गए थे।
Instagram पे नाचने वाली लड़कियों से भी मैं विनती करना चाहता हूं कि आप लोग Instagram पे नाचते नाचते जो है प्यार के चक्कर में नाचना शुरू कर देती हैं, वो गलत है।
पहली तो बात, हम रील उल नहीं बनाते हैं, रील नहीं बनाए थे, बस ऐसी ऐसी इंस्टा मतलब बात होता था।
तो इतना संस्कारी थी तो Instagram पे प्यार काहे कर ली?
बहुत ऐसी लड़कियां जो रील नहीं बनाती है, अपना आईडी ऐसी ही चलाने के लिए यूज करती हैं और फिर कोई मैसेज कर देता है तो हाय हेलो कीजिए, यही बात हुआ है और बाकी यही है।
तो उससे प्यार करना शुरू कर देती है, मैसेज आया, प्यार करना शुरू कर दी। मैं उन तमाम लड़कियों से कहना चाहता हूं कि अगर आपका बॉयफ्रेंड जो है दुनिया का सबसे अच्छा लड़का है तो उससे कहिए कि या तो कोर्ट मैरिज करे या तो पूरे परिवार के सामने मैरिज करे। अगर वो मंदिर मैरिज करता है बिना किसी से बताए, मस्जिद मैरिज करता है बिना किसी से बताए, या किसी और धार्मिक स्थल पर जाके मैरिज कर लेता है बिना किसी से बताए, तो कहीं नहीं तो कहीं ये गलत है और उसका अंजाम यही होगा। लड़का से पैसा वैसा ली है कि नहीं आप कभी?
हम पैसा नहीं लिए हैं, बल्कि उल्टा उसी ने हमसे मांगा है पैसा। साठ हज़ार रुपया दिए थे उसको, अपने बैंक अकाउंट से ही उसके अकाउंट में ट्रांसफ़र किए थे। वो
अच्छा, वो साठ हजार रुपया आपसे क्यों मांगा था?
वो बोला था कि हम क्रिप्टो करेंसी चलाते हैं, उसमें डबल होता है पैसा, बिटकॉइन वगैरह कुछ है, तो शेयर मार्केट भी है, तो वही मांगा था। तो हम बोले कि ठीक है ले लो, लेकिन एक साल तक दो हज़ार बीस में, दो हज़ार इक्कीस में दिए थे और डेढ़ साल हो गया, अभी तक दिया नहीं है वो पैसा हमको।
देखिए मैं बस आपसे यही कहूँगी कि प्रतिभा की कहानी देखने और समझने के बाद कि आप लोग अपने गार्जियन को सपोर्ट में लेकर ही आगे बढ़िए भाई। बिना गार्जियन के ना आप लोग बिना नाव के, बिना पतवार के नाव है वैसा। अब ये ना ना इधर की रह गई ना उधर की। अब ये यहाँ पे गोरखपुर में खड़ी हैं, आज इनके साथ कुछ भी हो जाए, एसिड भी खुलेआम मिलता है, इनका इनका कुछ भी हो सकता है। लड़के वालों को पता है कि लड़की यहाँ रहती है, कितने दिन थाने में रहेगी, तीन दिन हो गया इसको। अब इसके साथ कुछ भी होगा तो जिम्मेदार कौन, ये सोचने की बात है।
और कमाल की बात है कि इस प्रकार के घटना में ना आपका परिवार आपके साथ खड़ा होता है, ना कोई रिश्तेदार खड़ा होता है, ना कोई दोस्त खड़ा होता है।
इसके साथ कोई है नहीं भैया, फैमिली फैमिली में कोई है नहीं इस लड़की तो रिश्तेदार क्यों खड़ा होगा भैया, रिश्तेदार क्यों खड़ा होगा?
अरे कोई तो रिश्तेदार होगा, मामा, चाचा, फूफा, काका। हाँ हाँ, क्योंकि प्यार करने से पहले रिश्तेदार को बताया नहीं गया है।
ये चीज़ है। आप मतलब ये बात सत्य है कि नहीं कि इस प्रकार का प्यार नहीं होना चाहिए? बताइए।
इनके जैसा नहीं होना चाहिए।
नहीं होना चाहिए।
मुझे उससे शादी करना है और रहना भी है उसके साथ में ही।
हाँ।
उसके पेरेंट्स भी हमको बोले हैं, आपको वीडियो भेजे हैं इसको।
अच्छा, वो, वो अगर वो नहीं रखेगा तब क्या कीजिएगा?
क्यों नहीं रखेगा शादी?
अगर नहीं रखेगा तो क्या कीजिएगा?
तो क्या करेंगे, तो लड़ेंगे और क्या करेंगे, क्योंकि घर वाले भी तो हम नहीं रखेंगे, ये गलती किए हैं तो कौन रखेगा अपने बच्चे को, बताइए।
हाँ, तो ये गलती जो है आप लोग क्यों कर रहे हैं? यही गलती के लिए ना मैं बार बार आवाज़ उठाता हूँ, बार बार वीडियो बनाता हूँ, बार बार समझाता हूँ, फिर भी आप लोग नहीं देखते हैं वीडियो और देखने के बाद भी नहीं सुधरते हैं। सुधरा कीजिए प्लीज़, विनती है, वरना जो है लड़कियों आप लोगों का ज़िंदगी नर्क हो जाएगा। प्यार कीजिए, अच्छे लड़कों से प्यार कीजिए और अपने परिवार को बता दीजिए। और शादी जो है वो या तो कोर्ट मैरिज कीजिए और या तो परिवार के सामने जो है अरेंज मैरिज कीजिए। उसके अलावा अगर कोई दूसरा मैरिज आप लोग करते हैं तो स्थिति यही होगा, इसके लिए आप लोग खुद दोषी होंगे। जय हिंद।